जय हिंद friends, I am Shubham, welcome to my YouTube channel SM study Guru. UPSSSC lower PCS की परीक्षा 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को चार पालियों में समाप्त हुई। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 1 अक्टूबर मॉर्निंग शिफ्ट के मैथ सेक्शन की। मैथ सेक्शन को हम यहाँ डिस्कस करेंगे। चारों शिफ्टों में ये जो 1 अक्टूबर की मॉर्निंग शिफ्ट है ये सबसे टफ शिफ्ट रही है। कुछ क्वेश्चंस गलत भी हैं, उनको भी हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। पहला क्वेश्चन है, यदि x² minus 3x plus 1 equal to 0 तो x² plus x plus 1 upon x plus 1 upon x square का मान क्या होगा। ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। चलिए देखते हैं। इसमें देखिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर x² minus 3x plus 1 equal to 0 दे रखा है। यहाँ x का भाग दे देंगे, तो जब x का भाग इसमें दे देंगे, x का भाग तीनों में दे देंगे। यहाँ से x का भाग देंगे तो यहाँ से x से x cut जाएगा तो बचेगा x, यहाँ से x से x cut जाएगा, यहाँ बचेगा 3 प्लस 1 अपॉन x बराबर आ जाएगा 0। तो यहाँ से देखिए x plus 1 upon x, x plus 1 upon x, ये माइनस का 3 उधर चला जाएगा तो प्लस का 3 हो जाएगा। x plus 1 upon x equal to आ गया 3, तो x plus 1 upon x की वैल्यू आ गई 3। अब दोनों तरफ इसका स्क्वायर कर देंगे, तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो एक जाएगा x² plus 1 upon x square plus का 2 x into 1 upon x equal to हो जाएगा 9। इस x से ये कट जाएगा, ये प्लस का 2 उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, 9 माइनस 2 इक्वल टू हो जाएगा 7। तो x² plus 1 upon x square की वैल्यू भी हमको पता चल गई। यहाँ से देखिए हमको क्या निकालना था, यहाँ से हमको वैल्यू किसकी निकालनी थी, यहाँ से वैल्यू निकालनी थी हमको x² plus 1 upon x square plus x plus 1 upon x। तो x plus 1 upon x की वैल्यू हम लोग निकालनी है, 3 आ रही है, और x² plus 1 upon x square की वैल्यू आ रही है 7, तो 7 और 3 10, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 10, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 77 की। इस जो भी क्वेश्चंस में कुछ मिस्टेक है उनको हम लास्ट में डिस्कस करेंगे, तो हम वो क्वेश्चन अभी छोड़ के चलते हैं, इनको हम सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे कि किस किस क्वेश्चन में गलती है और या फिर क्वेश्चन कंप्लीटली गलत है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ देखिए 6 प्रेक्षणों के समुच्चय माध्य 10 है, तो प्रेक्षणों की संख्या कितनी है 6 और इसका माध्य है 10, तो इनका योग कितना हो जाएगा, इनका योग हो जाएगा 10 गुणा 6 तो हो जाएगा 60। तो दूसरा दे रखा है और 4 प्रेक्षणों, तो प्रेक्षण है 4 और उनका माध्य है 5, तो उनका योग हो जाएगा 20। तो टोटल कितना हो जा रहा है, टोटल हो जा रहा है 80। और अब वो कितने हैं प्रेक्षण, तो 1 6 और 4 10, तो 10 प्रेक्षण है और टोटल है 80, तो इनका माध्य कितना आ जाएगा, इनका माध्य आ जाएगा 10 से इसको काट दीजिए तो 8, उसका सही आंसर हो जाएगा 8, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 78 का बी। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। सभी क्वेश्चंस 100% एक्यूरेसी के साथ मैं बता रहा हूँ, किसी भी क्वेश्चन में किसी तरीके की कोई गलती नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 79, यदि ए का 20%, यदि ए का 20% 20/100 बराबर बी का 0.35, 0.35 जब इसको लिखेंगे तो जब पॉइंट हटाएंगे तो नीचे आ जाएगा 100 और बराबर हो जाएगा सी का 2/5। तो यहाँ से देखिए 20 पंजे 100 1/5, यहाँ से जब 5 से काटेंगे तो इससे हो जाएगा 7 बटे यहाँ हो जाएगा 20, और फिर इसका देखिए 2/5, देखिए 5 से काट दिए, 5 चौकू 20 और फिर ये 5। तो देखिए क्या बच रहा है, यहाँ पर बचेगा इस 4, ये जो 4 बच रहा है नीचे, यहाँ देखिए ये जो 4 बच रहा है, ऊपर हम 4 का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 4 का मल्टीपल यहाँ करेंगे, 4 का मल्टीपल यहाँ करेंगे, 4 का मल्टीपल यहाँ करेंगे, तो इस 4 से ये 4 कट जाएगा, यहाँ हो जाएगा 4a बराबर का, यहाँ देखिए क्या बच रहा है 7b और बराबर में हो जाएगा 8c। ये हमारा निकल के आ गया इससे। अब देखिए ए अनुपात बी अनुपात सी पूछ रहा है, तो ए अनुपात बी अनुपात सी पूछ रहा है, इस बराबर लिख लेंगे हम के। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से देख क्या दे रखा है 8, यहाँ से आ रहा था 4a बराबर 7b बराबर 8c equal to k। अब ए अनुपात बी अनुपात सी पूछ रहा है, तो यहाँ से देखिए ए की वैल्यू क्या हो जाएगी 4a बराबर के, तो के ए बराबर हो जाएगा के बटे 4, यहाँ से हो जाएगा 7b बराबर के तो के बटे 7, और 8c बराबर के तो सी बराबर हो जाएगा के बटे 8। अब ऊपर नीचे वाले का एलसीएम ले लीजिए, नीचे वाले का एलसीएम आ जाएगा 56, तो 56 का ऊपर हम गुणा कर देंगे, तो 56 का ऊपर हम जब गुणा करेंगे तो 56 यहाँ हो जाएगा, 56 यहाँ हो जाएगा और 56 यहाँ हो जाएगा। अब देखिए 4 से काटिए, 4 से इसको काटेंगे तो यहाँ देख 14 बार, इसको काटेंगे 7 अट्ठे 56 और ये आ जाएगा 8 सत्ते 56, तो 14 8 7, इसका सही आंसर हो जाएगा 14 8 7। देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए, 79 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोला 15 लीटर दूध और जल के मिश्रण में 5% जल है, 5% जल है और 2% जल वाला मिश्रण प्राप्त करने के लिए इसमें कितना शुद्ध दूध मिलाया जाना चाहिए। तो यहाँ से देखिए मिल्क और वाटर का जो रेशियो दे रखा है वो कितना दे रखा है, यहाँ से देखिए मिल्क और वाटर में 5% अगर वाटर है तो 95% मिल्क होगा, और 15 लीटर का, तो 15 लीटर का 0.5% के 5% कितना हो जाएगा 0.75 लीटर। अब वो बोल रहा है 2% वाला बना दिया जाना, तो उसको 2% वाला बना देंगे तो इधर कितना दूध हो जाएगा 98%। और यही 2% की वैल्यू दे रखी है 0.75, तो 2% की वैल्यू 0.75 दे रखी है, 2% की वैल्यू दे रखी है 0.75, तो यहाँ से 100% की वैल्यू निकाल लेंगे, तो 100% की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ से हो जाएगा 0.75 अपॉन 2 इंटू हो जाएगा 100, तो यहाँ पॉइंट हट जाएगा, जब 2 जीरो हट जाएंगे तो यहाँ से बचेगा 75/2, तो 75/2 करेंगे तो आ जाएगा 37.5 लीटर। अब ये है 37.5 लीटर क्वांटिटी, और पहले कितनी थी 15 लीटर, तो उसमें से घटा दीजिए 37.5 लीटर में से 15 लीटर घटा दीजिए। जब इसको घटाएंगे तो आ जाएगा 22.5। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 22.5 लीटर दूध मिलाया जाना चाहिए, शुद्ध दूध मिलाया जाना चाहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 22.5। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 22.5 लीटर शुद्ध दूध मिलाना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है ए और बी मिलकर एक कार्य को 9 दिन में पूरा करते हैं। ए और बी, ए प्लस बी जो है वो 9 दिन में पूरा करते हैं। बी प्लस सी इसको पूरा कर रहे हैं 15 दिन में, और तीनों मिलकर एक साथ, तीनों मतलब ए बी और सी, ये तीनों मिलकर करते हैं 6 दिन में। तो बोल रहा है ए और सी मिलकर कितने दिनों में करेंगे। तो यहाँ से हम ए और सी की अलग अलग इफिशियंसी निकाल लेंगे। यहाँ से देखिए इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, 9, 15 और 6 का एलसीएम हो जाएगा 90। तो ए प्लस बी 9 दिन में मिल करते हैं 90 काम, तो एक दिन में कितना करेंगे 10। बी प्लस सी 15 दिन में करते हैं 90 काम, तो एक दिन में करेंगे 6। और A plus B plus C करते हैं 6 दिन में 90 काम, तो एक दिन में करेंगे 15 काम। अब यहाँ से देखिए A plus B plus C बराबर दे रखा है 15, तो बी प्लस सी यहाँ से देखिए हम निकाल लेंगे। तो A plus B plus C बराबर दे रखा है 15, A plus B plus C बराबर दे रखा है 15, और यहाँ से देखिए B plus C equal to कितना है 6, तो B plus C equal to यहाँ पर 6 रख देंगे, तो ए प्लस 6 हो जाएगा बराबर 15। तो यहाँ से ए की वैल्यू निकल के आ जाएगी, वो आ जाएगी 9। तो ए की वैल्यू हमको पता लग गई 9। अब हमको निकालनी किसकी है, सी की वैल्यू, ए और सी की वैल्यू तो चाहिए। तो यहाँ से देखिए ए प्लस बी बराबर भी दे रखा है 10, तो इसी इक्वेशन में जो A plus B plus C बराबर दे रखा है 15, इसी इक्वेशन में ए प्लस बी का मान रख देंगे, तो ए प्लस बी का मान यहाँ से कितना हो जाएगा 10। ए प्लस बी का मान 10 दे रखा है, 10 प्लस सी बराबर अगर 15 है तो सी बराबर आ जाएगा यहाँ से 15 माइनस 10, मतलब सी बराबर आ गया 5। तो सी की इफिशियंसी आ गई 5 और ए की इफिशियंसी हो गई 9। तो दोनों मिलकर कर रहे हैं, तो ए एक दिन में कर रहा है 9, सी एक दिन में कर रहा है 5, तो दोनों मिलकर एक दिन में करेंगे 9 5 14 काम। तो 14 काम एक दिन में हो रहा है और टोटल काम है कितना 90, तो 90/14, तो 90/14, तो इसका देखिए सही आंसर हो जाएगा 45/7। इसको जब काटें तो 6 सही 3/7, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 6 सही 3/7 दिन। तो देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन डी 6 सही 3/7 दिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है दो पाइप ए और बी, ए जो है 36 मिनट में भर सकता है, बी 45 मिनट में भर सकता है। इन दोनों पाइपों को कुंड में एक साथ खोला जाता है। ए को कितने समय बाद बंद कर दिया जाना चाहिए कि कुंड 25 मिनट में भर जाए। तो मान लीजिए इनका देखिए इफिशियंसी निकालिए, इनका इफिशियंसी हो जाएगा यहाँ से 180, 36 और 45 का क्या कही जाती है एलसीएम ले लीजिए, तो 180 हो गया टोटल वर्क। यहाँ से इफिशियंसी निकालिए, ए 36 दिन में कर रहा है, 36 मिनट में 180 भर रहा है, तो एक मिनट में कितना भरेगा, एक मिनट में भरेगा 5। बी 45 मिनट में 180 भर रहा है तो एक मिनट में भरेगा 4। इनकी इफिशियंसी आ गई 5 और 4 की। अगर मान लीजिए बंद ना किया जाता, 25 मिनट तक अगर चलता रहता तो 1 मिनट में भर रहे हैं 9, तो 25 मिनट में कितना भर देते 225। कितना ज़्यादा भर दे रहे हैं, 180 की रिक्वायरमेंट थी, 225 भर दे रहे हैं, मतलब 45 ज़्यादा भर दे रहे हैं। किसकी वजह से भर दे रहे हैं, क्योंकि ए को बंद कर दिया गया था, लेकिन हमने यहाँ पे बंद नहीं किया, तो एक दिन 1 मिनट में भर रहा है 5, तो मतलब 9 मिनट ये एक्स्ट्रा चला। तो 9 मिनट किससे एक्स्ट्रा चला, मतलब 25 मिनट में, 25 माइनस 9 मतलब 16 मिनट बाद ए को बंद कर दिया जाना था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 16 मिनट बाद ए को बंद कर देना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं 83 को भी हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, इसमें कुछ प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में, तो इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब बात करते हैं 109, 109 नंबर की। यहाँ से देखिए इस क्वेश्चन में निम्नलिखित को हल करना है, तो ये हमारा ये दे रखी है, इसको हमको हल करके बताना है कि आंसर क्या आएगा। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ से देखिए इसको सॉल्व करते हैं यहाँ पे, तो इसको थोड़ा और पतला कर लेते हैं। हाँ 42, तो यहाँ से हो जाएगा 42 माइनस 2 25, यहाँ से जब 4 का भाग इसमें देंगे तो 4 का भाग जाएगा 16 में, तो बचेगा कितना 4, तो 4 गुणा 3 माइनस का 4 इंटू 4 प्लस का 5। अब इसको फिर देखिए 42 माइनस 2 जब करेंगे तो यहाँ हो जाएगा 25, 4 3 12 और 4 चौकू 16, फिर आगे बाहर का 5 ही 5 ही रहेगा। फिर यहाँ देखिए 42 माइनस 2 25, 25 12 हो जाएगा 37, 37 में से 16 गया प्लस का 5। अब यहाँ से देखिए 42 माइनस 2 37 और 16 जब घटाएंगे तो यहाँ बचेगा कितना 21 और प्लस का 5, 21 दूनी 42 और 42 कट जाएगा प्लस का 5, इसका सही आंसर आ जाएगा प्लस का 5, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, यदि 1.5 a is equal to 0.2 b तो हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि 3a minus 5b upon 3a plus 5b minus का 4/27 की वैल्यू क्या होगी। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ देखिए 1.5a, तो यहाँ से देखिए a upon b is equal to हो जाएगा 0.2 अपॉन 1.5, तो यहाँ से इसको काट दीजिए तो हो जाएगा 2/15। अब ए की जगह पर 2 रख दीजिए और बी की जगह पर 15 रख दीजिए। देखिए इस इक्वेशन में तो ए की जगह पर 2 रखेंगे तो 3 इंटू 2 माइनस 5 इंटू 15 अपॉन में हो जाएगा 3 इंटू 2 प्लस 5 इंटू 15 माइनस हो जाएगा 4/27। तो ऊपर देखिए 15 अपना 75, 75 में से 6 कम करेंगे तो हो जाएगा माइनस का 69 अपॉन में नीचे देखिए 75 और 6 81 माइनस का 4/27। देखिए इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ नीचे 81 कॉमन आ जाएगा, 81 कॉमन हो जाएगा तो ऊपर तो माइनस का 69 और माइनस का 21, तो ये ऊपर जोड़ेंगे तो 81 और 81 से 81 कट जाएगा तो आंसर बचेगा -1। देखिए -1 किस ऑप्शन में है, -1 ऑप्शन बी, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोला दो धनात्मक संख्याओं का एलसीएम एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल 72 है, तो इन संख्याओं में से 6 का अंतर है। मान लीजिए x minus Y दे रखा है, वो दे रखा है 6, तो इन संख्याओं का योग बताना है। तो x plus Y बराबर भी अगर 6 हो जाएगा तो ये हो नहीं सकता है, पहला ऑप्शन तो नहीं होगा क्योंकि संख्याओं का योग पूछ रहा था। अगर हम 12 ले लेंगे तो x plus Y बराबर अगर हम 12 ले लेंगे तो x और y कितनी कितनी आ जाएंगी, एक 9 आ जाएगी और एक 3 आ जाएगी। यहाँ से HCF हो जाएगा 3 और LCM हो जाएगा 9। इनका गुणा 27 होना मतलब 72 होना था, लेकिन हो 27 रहा है, इसके लिए हम ऑप्शन बी भी इसका सही आंसर नहीं होगा। वो ऑप्शन सी देख लेते हैं। तो x minus Y बराबर दे रखा है 6 और x plus Y बराबर अगर हम 18 ले लेंगे तो यहाँ से देखिए 18 जो 24 बटे तो एक संख्या हो जाएगी 12 और एक संख्या हो जाएगी 6। तो देखिए इनका HCF हो जाएगा 6 और इनका LCM हो जाएगा 12। इन दोनों का अगर मल्टीपल करिए तो 12 6 72। यही तो बोल रहा था कि HCF और LCM का जो मल्टीपल हो रहा है वो 72 हो रहा है, तो इनकी संख्याओं का योग पूछ रहा है, तो संख्याओं का योग कितना हो जाएगा सी, ऑप्शन सी 18। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है इस क्वेश्चन में देखते हैं इसके क्या बोल रहा है, निम्नलिखित को हल करना है। तो ये आपको दे रखा है, इसका मान बताना है। तो अगर बार जो देखिए, बार अगर दो संख्याओं पे भी लगा, इस पे भी दो पे लगा, इस पे भी दो लगा, तो इसको हम डायरेक्टली सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से देखिए डायरेक्टली जब करेंगे इसको तो यहाँ से देखिए 2 और 4 6, 6 में से 3 गया तो कितना बचेगा 3। केवल हम स्टार्टिंग की जो संख्या दे रखी है इनका हम देख लिए। अब जो बचा हुआ क्या हमारे पास है, वो बचा है 36 का बार प्लस का 0.33 पे बार और प्लस बचा है 0.5 पे बार, ये माइनस का बचा है, माइनस का 0.5 पे बार माइनस का। तो 33 और 36 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 69, और 69 पे बार यहाँ देखिए 69 पे बार प्लस में है ये और माइनस में 0.505 पे बार, तो देखिए माइनस में 69 में 5 गया तो आ जाएगा 64 पे बार। तो देखिए 3 पहले से था तो 3.64 पे बार, देखिए किस ऑप्शन में है 3.64 पर बार। 112 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं 113 नंबर। 113 नंबर में भी कोई प्रॉब्लम है, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए या फिर क्वेश्चन गलत है क्या है, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं 114 नंबर पर। 114 नंबर देखिए, यहाँ पर बोल रहा है प्रत्येक स्थिति में समतुल्य शेष प्राप्त करने के लिए संख्याएं 2270, 2270, 3739, 3739 और 6677 के निम्नलिखित में से किस बड़ी से बड़ी संख्या से विभाजित किया जाना चाहिए। तो यहाँ से देखिए 2270 और 3739 और यहाँ दे रखा है 6677, ये तीन संख्याएं आपको दे रखी हैं। इनका इनका जब डिफरेंस लेंगे तो आएगा 1469 और इनका इनका जब डिफरेंस लेंगे तो आएगा 2900।
78। तो 2978 है वो 1469 का दोगुना है, तो 1469 इनका HCF हो जाएगा और यही इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला एक्स और वाई दो यौगिक हैं, क्रमशः 4:3 और 4:7 के अनुपात में चांदी और तांबे के मिश्रण से बने हैं। इन दोनों यौगिकों की समान मात्रा को पिघलाकर एक मिश्र धातु बनाई जाती है जेड। तब मिश्र धातु में चांदी और तांबे का अनुपात बताना था कि चांदी और तांबे का अनुपात क्या होगा। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, चांदी और तांबे का अनुपात बताना। तो यहाँ से एक्स और वाई में देखिए क्या दे रखा है, चांदी और तांबा, एक में दे रखा है कितना 4:3 और दूसरे में दे रखा है 4:7। तो हमको जो जेड बनानी है, जेड में चांदी और तांबे का देखिए कैसे निकालेंगे। तो यहाँ से चांदी कितनी हो जाएगी, यहाँ से चांदी हो जाएगी 4 है और टोटल कितना है 7, 4/7 प्लस यहाँ से देखिए चांदी कितनी 4 और नीचे टोटल कितना 7 तो 4 11, एक तो ये रेशियो बन जाएगा। और दूसरे देखिए यहाँ से तांबा कितना है, तांबा है 3 और टोटल कितना है 4 और 3 7, 3/7 प्लस यहाँ से देखिए तांबा कितना है 7 तो 7/11। इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। नीचे देखिए एलसीएम आ जाएगा 77, इधर भी एलसीएम आ जाएगा 77। जब यहाँ से सॉल्व करेंगे 7 से 11, 11 चौक 44 प्लस 11 7 77, 7 चौक 28। जब इसको देखिए 7 11 11 तिया 33 और 49, नीचे 77 देखिए 77 काट दीजिए, ऊपर देखिए क्या बच रहा है, ऊपर बच रहा है 72, 72:82। तो देखिए 72:82 जब इसको काटेंगे तो ये देखिए 36 और 41, तो 36:41 इसका सही आंसर हो जाएगा 36:41। 115 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला राजू विजय से 20% अधिक आय अर्जित करता है। जो राजू है वो विजय से, अगर विजय की मान लीजिए 100 है तो राजू की हो जाएगी 120, क्योंकि 20% ज़्यादा अर्जित कर रहा है। बोला विजय द्वारा अर्जित आय राजू द्वारा अर्जित आय की तुलना में कितने परसेंट कम है। तो विजय द्वारा अर्जित आय कितने कम है, राजू से 20 कम है, और राजू की कंपेयर में पूछ रहा है तो अपॉन में 120 हो जाएगा इंटू 100, तो 20 छिंगा 120, यहाँ से देखिए 50/3, तो उसका सही आंसर आ जाएगा 50/3%। देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला एक मोबाइल दो मोबाइल विक्रेताओं द्वारा 45% के कुल लाभ पर बेचा गया। मान लीजिए 100 रुपये का मोबाइल था, 45% लाभ मतलब 145 रुपये पर बेचा गया। बोला यदि पहले विक्रेता ने, मान लीजिए 100 रुपये की चीज़ थी, पहले विक्रेता ने उसको 25% लाभ पर बेची, मतलब 25% 100 का कितना हो गया 125 रुपये हो गया, और 100 प्लस 125 हो जाएगा 125। तो पहले विक्रेता ने उसको 125 रुपये बेची। अब बोला दूसरे विक्रेता को कितने परसेंट लाभ पर प्राप्त हुआ, तो दूसरे विक्रेता ने बेची कितने की, 145 की, तभी ना 45% का प्रॉफिट होगा। और 125 की उसने मिली थी, 45 बेची तो 20 रुपये का उसको प्रॉफिट हुआ। 20 रुपये का प्रॉफिट हुआ किस पे, 20 रुपये का प्रॉफिट हुआ है 125 पे। तो 20 125 का कितने परसेंट होगा, वही इसका आंसर होगा। 20 125 का कितने परसेंट, देखिए 25 से काटिए, 25 चौकू 100, 25 पंचे 5 चौकू 20, तो 4 चौकू कितना हो गया 16%। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 16%। दूसरे दुकानदार ने इस पर 16% का प्रॉफिट लिया। 117 का सही आंसर हो जाएगा 16%। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है एक पिता और पुत्र मिलकर किसी कार्य को 24 दिन में पूरा करते हैं। एक फादर और एक सन है, वो 24 दिन में पूरा करते हैं और अंतिम 6 दिनों तक पिता ने काम किया। तो मतलब अंतिम 6 दिनों तक पिता ने काम किया तो कार्य 26 दिन में समाप्त हुआ। इसका मतलब है कि अगर 6 दिन घटा दें 26 में से, तो 26 में से 6 घटाएंगे, 26 में 6 घटाएंगे तो 20, तो 20 दिन पिता और पुत्र दोनों ने काम किया। जबकि 24 दिन में पिता और पुत्र एक काम कंप्लीट कर रहे हैं तो एक दिन में कितना कर लेंगे, 1/24। और काम इन्होंने कितने दिन किया, 20 दिन। तो यहाँ से काटिए 4 5 20, 4 6, यहाँ से 4 6 24, तो 5/6 काम कंप्लीट हो गया। तो बचा काम कितना है, 5/6 काम कंप्लीट हो गया। टोटल काम था कितना, 1, तो 1 में से हम 5/6 घटा देंगे तो बचा काम 1/6। यही 1/6 काम जो फादर कर रहे हैं वो 6 दिन में कर रहे हैं, 1/6 काम कर रहे हैं 6 दिन में, तो टोटल काम करेंगे कितने दिन में, 36 दिन में। तो यहाँ से देखिए फादर, अब फादर की हमें एफिशिएंसी पता लग गई, फादर करते हैं 36 दिन में और फादर प्लस सन कर रहे हैं 24 दिन में। तो यहाँ से वो दे लेंगे इनका एलसीएम, यहाँ से आ जाएगा 72। ये टोटल काम हो गया। तो 24 दिन में 72 काम करते हैं फादर और सन, तो एक दिन में करेंगे 3, और फादर 36 दिन में 72 काम करते हैं तो एक दिन में करेंगे 2। तो यहाँ से फादर की इफिशियंसी आ गई 2 और फादर प्लस सन की इफिशियंसी दे रखी 3। तो फादर की इफिशियंसी अगर एफ प्लस एस में से घटा देंगे तो सन की आ जाएगी। एफ प्लस एस दे रखा है 3 और एफ बराबर 2 है, तो सन एफ बराबर 2 इसमें से घटा देंगे तो एस बराबर आ जाएगी 1। तो सन की इफिशियंसी आ गई 1। मतलब जो बेटा है वो एक दिन में एक काम कर रहा है, तो 72 काम करने में कितना दिन लगेगा उसको, 72 दिन लगेगा। इसका सही आंसर हो जाएगा 72। 118 का सही आंसर हो जाएगा 72। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से देखिए X Y Z, X Y Z की जो टोटल लागत दे रखी है, X plus Y plus Z की जो टोटल दे रखी है वो दे रखी है 4480। यहाँ से देखिए बोल क्या रहा है, यहाँ से बोल रहा है यदि उनका दैनिक वेतन है 5:6:7 में, और एक्स ने 4 दिन काम किया तो एक दिन में मिलता है 5, तो 4 दिन में मिले कितना, 20 रुपये। फिर यहाँ से देखिए 6 है तो एक वाई ने कितने दिन काम किया, 6, तो एक दिन में 6, तो 6 दिन में 36, इसमें 6 का मल्टीपल कर देंगे। और सी का एक दिन का काम है, मतलब एक दिन में मिलता है 7, उसने काम कितने दिन किया, 8 दिन, तो यही इनका रेशियो हो जाएगा। यहाँ से देखिए इसको काट देते हैं 4 से, देखिए 4 से इसको काटिए, 4 से जब इसको काटेंगे तो ये 3 हो जाएगा, ये 3 हो जाएगा, 4 से इसको काटेंगे तो 2। तो यहाँ से देखिए रेशियो क्या बनना है, 5 अनुपात 9:14, 5:9:14, इन जब सबको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 28, 14 प्लस 9 प्लस 28। 28 रेशियो की वैल्यू कितनी दे रखी है, 28 रेशियो की वैल्यू यहाँ से दे रखी है आपको, देखिए 28 रेशियो की वैल्यू दे रखी है 4480 रुपये। तो देखिए यहाँ से 28 रेशियो की वैल्यू हो जाएगी 4480 रुपये। तो एक रेशियो की वैल्यू यहाँ से कितनी है, 4480 में 28 का हम भाग दे देंगे। जब 28 का भाग देंगे तो आएगा 160। एक रेशियो की वैल्यू आ गई 160। और ए बी सी की रेशियो क्या निकल के आया था, 5 9 और 14। पूछ किसकी रहा है यहाँ से देखिए, पूछ रहा है किसकी पूछ रहा है, ए की, एक्स की पूछ रहा है। तो एक्स कौन सा है, एक्स वाई जेड था, ए बी सी नहीं था, एक्स वाई जेड था। तो एक्स कितनी है यहाँ से 5 है, तो एक रेशियो की वैल्यू 160 है, तो 5 रेशियो की वैल्यू हो जाएगी 800। तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक रेलगाड़ी सुबह 7 बजे हैदराबाद से प्रस्थान करती है। एक रेलगाड़ी सुबह 7 बजे हैदराबाद से प्रस्थान करती है, हैदराबाद से प्रस्थान करती है और 11 बजे विजयवाड़ा पहुंचती है। जो रेलगाड़ी है यहाँ से मान लीजिए हैदराबाद से स्टार्ट होती है और विजयवाड़ा जाती है, सुबह 7 बजे स्टार्ट होती है और 11 बजे पहुँचती है, तो 4 घंटे टोटल लग रहे हैं। और दूसरी रेलगाड़ी इधर से इधर, मतलब विजयवाड़ा से हैदराबाद की तरफ कितने बजे चलती है, 9 बजे चलती है, 9 AM पर चलती है और 12:30 बजे पहुंच रही है। तो इसको टाइम कितना लग रहा है, 9 3 12, 3.5 घंटे, मतलब 7/2 घंटे। तो ऐसी वैल्यू लीजिए जो 7 से और 4 से दोनों से कट जाए। तो जब 7 से और 4 से दोनों से कट जाए, मान लीजिए ले ले रहे हैं 140 मीटर की डिस्टेंस है, ये हम लोग एज्यूम कर ले रहे हैं। तो 140 मीटर की डिस्टेंस है, 4 घंटे लग रहे हैं, तो स्पीड कितनी हो जाएगी, 140/4 मतलब 35 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से चल रहा है ये। और ये वाली 140 एज्यूम किए हैं 140 किलोमीटर, टाइम लग रहा है 7/2, तो 140/7/2 यहाँ से करेंगे तो 7 दूनी 14, मतलब 40 किलोमीटर स्पीड आ जाएगी दूसरी वाली की। तो हमें स्पीड अब पता लग गई, इसकी स्पीड है इधर से हैदराबाद से जो विजयवाड़ा जा रही है उसकी 35 किलोमीटर है पर घंटे की स्पीड, और विजयवाड़ा से जो हैदराबाद जा रही है उसकी 40 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड है। तो ये देखिए अब यहाँ से 7 बजे स्टार्ट हो रही है, ये 9 बजे स्टार्ट हो रही है, तो ये 7 बजे तक कहाँ पहुँच जाएगी, ये 7 बजे तक इसकी 1 घंटे में 35 चल रही तो 2 घंटे में कितना चल लेगी, 2 घंटे में चल लेगी 70, तो 70 दूरी कंप्लीट कर लेगी 9 बजे तक। अब 9 बजे से हम इसकी बात करेंगे तो 9 बजे से 70 किलोमीटर की डिस्टेंस रह गई है, तो 9 बजे से 70 किलोमीटर की डिस्टेंस रह गई है। और इनकी क्या कही जाती है स्पीड कितनी है, एक की 35 और एक की 40, एक दूसरे के विपरीत जा रहे हैं तो स्पीड जुड़ जाएगी, स्पीड जुड़ के हो जाएगी कितनी, 75 किलोमीटर पर घंटे। और 75 किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से 70 किलोमीटर की दूरी कितनी देर में तय करेंगे, यहीं से इसका सही आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए उसको काटेंगे तो 5 से काटेंगे तो हो जाएगा 14/15, 14/15 घंटा आ गया। इसको मिनट में चेंज करेंगे तो 60 से गुणा कर देंगे, 15 चौकू 60, तो 14 चौकू हो जाएगा 56।
तो इसका सही आंसर आ जाएगा 9:56 पर। 9:56 पर ये एक दूसरे से मिलेंगी। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं इस वाले शिफ्ट में। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला है 24 मीटर लंबे और 14 मीटर चौड़े एक खेत में 9 मीटर लंबा और 4 मीटर चौड़ा 1/3 मीटर गहरा एक टैंक खोदा गया है। इस खोदी गई मिट्टी को समान रूप से खेत में फैला दिया जाता है तो खेत की ऊंचाई कितनी बढ़ जाएगी। तो देखिए कितना एरिया अभी बचा हुआ है, तो 24 × 14 टोटल था, उसमें से 9 मीटर और 4 मीटर का जो गड्ढा खोदा गया उसको हम हटा देते हैं, तो 9 × 4, तो 24 × 14 करेंगे तो हो जाएगा 336 माइनस 9 चौकू 36, तो यहाँ से आ जाएगा 300 मीटर स्क्वायर। ये आ गया यहाँ का क्षेत्रफल। अब जब 300 मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल है और पूछ रहा है मिट्टी डाली जा रही है, तो मान लीजिए एच मीटर ऊंचाई तक उठ जाएगी। अब मिट्टी का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, 9 × 4 × 1/3। अब देखिए यहाँ से एच निकाल लीजिए, तो यहाँ से 3 त्रिका 9, तो एच बराबर आ जाएगा 12/300, और 12 से इसको काटेंगे तो हो जाएगा 1/25 मीटर। तो देखिए 1/25 मीटर ऑप्शन में है, 1/25 मीटर ऑप्शन में नहीं है, तो सेंटीमीटर में दिया है, तो 1 मीटर में होता है 100 सेंटीमीटर, 25 चौकू 100, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 4 सेंटीमीटर, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला है एक नल 8 घंटे में एक टंकी को भर सकता है, आधी टंकी भर जाने पर, मतलब एक टंकी को भरने में 8 घंटे लगते हैं तो आधी टंकी भरने में लगेंगे 4 घंटे, तो 4 घंटे लग गए। उसके बाद बोल रहा है इसी प्रकार के मतलब 4 नल और खोल दिए जा रहे हैं, मतलब 8 8 8 इस टाइप के 4 नल और खोल, तो इनकी इफिशियंसी कितनी हो गई 8। यहाँ से इफिशियंसी इनकी 1 1 है, 1 घंटे में कितना भर रहे हैं ये 1, और भरना कितना हमको 8 टोटल है, 4 भर चुका है तो बचा कितना 4, 4 भरना है और इफिशियंसी इनकी है 5, तो 4/5 घंटे इनको लगेंगे। लेकिन 4/5 घंटे नहीं, मिनट में निकालना है तो 4/5 इंटू कर देंगे 60, तो 60 से इसको काटेंगे 12, 12 चौकू 48, 48 मिनट। 4 घंटे तो हमको पहले ही लग गए थे आधा भरने में, और 48 मिनट हमको और लग जाएंगे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 4 घंटे 48 मिनट। देखिए किस ऑप्शन में है 4 घंटे 48 मिनट, तो उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है दिनांक 1/1/2012 को रविवार था, तो दिनांक 1/1/2013 को कौन सप्ताह में कौन सा दिन होगा। देखिए 2012 लीप ईयर है, तो लीप ईयर जब होता है तो हम पहले कैलेंडर के हम वीडियो डिस्कस किए थे, हमारा प्लेलिस्ट आप चेक कर लीजिएगा, उसमें कैलेंडर पूरा पड़ा हुआ है, तो आप लोग देख सकते हैं। तो देखिए जब लीप ईयर होता है, तो जैसे कि पहला दिन, अगर पहला दिन साल का पहला दिन अगर रविवार है तो लास्ट 31 दिसंबर दिसंबर को भी रविवार, लेकिन यहाँ पर सोमवार होगा। अगर लीप ईयर ना होता, साधारण वर्ष होता, तो एक अगर जनवरी को अगर रविवार है तो अगर 31 दिसंबर को भी रविवार होता, अगर साधारण वर्ष होता। लेकिन अगर साधारण वर्ष नहीं है तो एक दिन ऐड हो जाता, मतलब अगर रविवार है तो 31 दिसंबर को सोमवार होगा, 31 दिसंबर 2013 को। लेकिन पूछ क्या रहा है, एक, तो 31 दिसंबर के बाद आएगी एक, तो सोमवार के अगला दिन हो जाएगा मंगलवार, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मंगलवार। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोल रहा है 60 मिनट में पढ़े सही विकल्प चुनने हैं, एक और दो विकल्प दे रखे हैं, उनमें से आपको बताना है कौन सा सही है। तो 60 मिनट में मिनट की सुई घंटे की सुई से 45 मिनट आगे निकल जाएगी। सीधी सी बात है भाई, मान लीजिए दोनों एक समय पे हैं, अब 60 मिनट में ये तो यहाँ आ जाएगी मतलब पहले पे, और ये पूरा चक्कर लगा के फिर उसी जगह पर आ जाएगी, तो 55 मिनट आगे निकल जाएगी। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। बोल रहा है एक समय आरंभ की जाती है 5 घंटे 10 मिनट में घंटे की सुई 150, एक घंटे में बना रही 30 डिग्री, तो 5 घंटे बनाएगी 150, जबकि पूछ रहा है 5 घंटे 10 मिनट में, तो 150 से ज़्यादा बनाएगी। इसका मतलब जो दो है वो गलत हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा केवल और केवल कथन एक सत्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ से बोल रहा है त्रिभुज ABC, त्रिभुज ABC में जो ए है वो 90 डिग्री दे रखा है, तो ये 90 डिग्री जब हो जाएगा तो बी और सी में कुछ भी कोण होंगे वो 90 डिग्री से कम ही होंगे। तो यहाँ से जो ऑप्शंस आ रहे हैं, यहाँ मान लीजिए अगर हम कुछ मान भी लें वैल्यू, अगर मान लीजिए इसको 45 45 मान लें या फिर इसको 30 और इसको 60 मान लें, अगर हम कुछ भी मान लेंगे तो यहाँ से देखिए साइन ए बराबर साइन बी तो हो नहीं सकता, ये माइनस वाले तो वैसे ही कट गए। अब हम केवल एक क्वेश्चन चेक कर लेते हैं, साइन ए अगर यहाँ पर 90 है तो कॉस बी की अगर हम वैल्यू 60 भी रख दें या 30 रख दें तो इनके बराबर आने से रहा। तो 125 जो है, 125 नंबर क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन गलत है। तो इसका एक ये क्वेश्चन हो गया। आपके शिफ्ट में तीन और क्वेश्चन गलत हैं, उनको हम एक बार और डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन गलत हैं। यहाँ देखिए 77 नंबर क्वेश्चन ABC समांतर श्रेणी में है। समांतर श्रेणी का मतलब है कि जो उनके बीच का डिफरेंस है वो बराबर होना चाहिए। मान लीजिए अगर 30, 60 और 90 हम यहाँ से ले लें तो यहाँ देखिए 30 का डिफरेंस, यहाँ भी 30 का डिफरेंस, तो ये समांतर श्रेणी में हो गए। तो इस हिसाब से देखिए यहाँ से अगर हम बना लेंगे तो ABC ये समांतर श्रेणी में है, तो ये अगर 30 है, ये 60 है, तो ये 90 हो जाएगा। अब यहाँ से बोल रहा है AM BC पर लंब है, तो AM जो है BC पर लंब है, ठीक है, तो लंबवत है, तो BM AB का मान पूछा है, तो BM और AB, तो यहाँ से ये सही फिगर नहीं ड्रॉ हो पा रहा है। तो इसका जो क्वेश्चन है 77 नंबर, इसमें भी कोई गड़बड़ी है, तो सही से क्वेश्चन पूछा नहीं है या फिर कुछ और फॉल्ट है। तो 77 को नंबर क्वेश्चन, एक तो क्वेश्चन नंबर था 125, एक 77, और अगला देखते हैं 83 नंबर क्वेश्चन में भी कोई फॉल्ट है। 83 नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें देखिए क्या बोला है, यदि ए की पावर 4 प्लस बी की पावर 4 इक्वल टू a square, तो भाई ए की पावर 4 है और बी की पावर स्क्वायर को जोड़ भी रहे हैं उसके बाद ए स्क्वायर के बराबर तो आ ही नहीं सकता। मान लीजिए यहाँ से हम ऑप्शन ले भी लें, अगर ए की पावर ए बराबर 1 रख दें, बी बराबर 0 रख दें, तो यहाँ से देखिए सेटिस्फाई कर जाएगा। तो ए बराबर 1 रखें तो 1, बी की पावर 0 रखेंगे 0 बराबर 1 का स्क्वायर करेंगे तो 1, ये देखिए सेटिस्फाई कर गया। तो यहाँ से अगर ए की पावर 1 रख देंगे तो ए की पावर 6 हो जाएगी 1 प्लस 0, तो यहाँ से आ जाएगा 1। तो देखिए 1 किस ऑप्शन में, ऑप्शन बी ऑप्शन सी, यहाँ से 2 सही हो जा रहे हैं। इसका मतलब है कि 83 क्वेश्चन भी यहाँ से गलत है। तो 3 क्वेश्चन अभी तक हमको मिल गए, 125 नंबर, 77 नंबर और 83 नंबर। एक क्वेश्चन और हम लोग के पास है, वो भी क्वेश्चन गलत है, तो उसको भी एक बार देख ले रहे हैं। इस क्वेश्चन को देखते हैं, यदि 8 की पावर 12 इंटू 64 की पावर ए इंटू 40 की पावर 24 इंटू 25 की पावर 13 बराबर दे रखा है 40 की पावर 5, तो ए का मान बताना था। इस क्वेश्चन को हमने कंप्लीटली सॉल्व किया, बट आंसर ए की पावर ए का सही नहीं आ रहा है, तो जो ऑप्शन में मैच नहीं कर रहा है, इसलिए जो क्वेश्चन है ये भी कहीं ना कहीं रॉन्ग है। तो आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 4 क्वेश्चन हैं जो रॉन्ग हैं, 21 क्वेश्चन इसके एकदम अच्छे क्वेश्चन थे। 4 क्वेश्चन हम एक बार फिर बता दे रहे हैं, 77, 83 और आपका 113 और 125, ये चार क्वेश्चन रॉन्ग है। इनको छोड़कर आप लोग अपनी मार्किंग करिए, 21 क्वेश्चन पर मार्किंग करिए और बताइए आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this video.